आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि हम अपने Flipkart Pay Later के लिमिट से कोई भी प्रोडक्ट हम फ्लिपकार्ट से ईएमआई पर, मतलब कि आसान किश्तों पर कैसे परचेस कर सकते हैं, वो भी नो कॉस्ट ईएमआई पर, और साथ ही साथ हम इंस्टेंट डिस्काउंट कैसे पा सकते हैं। तो आज की ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो को आप बिना स्किप किए एंड तक देखते रहिए। तो गाइस देखिए, सबसे पहले यहाँ पर हमें अपने फ्लिपकार्ट ऐप को हमें इस तरीके से ओपन कर लेना है। फ्लिपकार्ट ऐप को हम जैसे ही ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस हमारे फ्लिपकार्ट की एप्लीकेशन में शो होने लगता है। काफ़ी सारे ऑप्शंस फ्लिपकार्ट ऐप में हमें देखने को मिल जाते हैं। नीचे की साइड सिंपली हमें अकाउंट ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है और क्रेडिट ऑप्शंस में हमें दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। पहला है फ्लिपकार्ट पर्सनल लोन, दूसरा है फ्लिपकार्ट पे लेटर। अगर आप फ्लिपकार्ट ऐप से 10 लाख रुपए तक का पर्सनल लोन लेना चाहते हैं तो इस टॉपिक के ऊपर हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देख सकते हो। लेकिन इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि हम Flipkart Pay Later की लिमिट से कोई भी प्रोडक्ट हम ईएमआई पर, मतलब कि आसान किश्तों पर हम परचेस कैसे कर सकते हैं, कैसे खरीद सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर हमें Flipkart Pay Later वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये लोड लेगा और अब आप यहाँ पर देख सकते हो Flipkart Pay Later का पेज हमें देखने को मिल जाएगा। और गाइस देखिए, मुझे यहाँ पर फ्लिपकार्ट की तरफ से नब्बे हजार रुपए की पे लेटर की लिमिट मिली हुई है, इसलिए नब्बे हजार रुपए की लिमिट का बैलेंस हमारा शो हो रहा है। और ये जो Flipkart Pay Later की नब्बे हजार रुपए की ये जो लिमिट है, इससे मैं फ्लिपकार्ट ऐप के थ्रू कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर, मतलब कि आसान किश्तों पर मैं परचेस कर सकता हूँ। और गाइस देखिए, Flipkart Pay Later से ईएमआई पर प्रोडक्ट परचेस करने पर हमें अलग अलग डिस्काउंट भी मिलते रहते हैं। जैसे कि अगर हम कोई भी लैपटॉप वगैरह परचेस करते हैं तो Flipkart Pay Later से ईएमआई बनवाने पर तीन हज़ार रुपये तक का हमें यहाँ पर इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। जितने भी ऑफर ये अलग अलग लॉन्च करता रहता है Flipkart Pay Later, आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और आप इंस्टेंट डिस्काउंट भी पा सकते हैं। Flipkart Pay Later के क्या क्या बेनिफिट्स हैं वो भी हमें देखने को मिल जाते हैं। Flipkart Pay Later no cost EMI हम बनवा सकते हैं। फ्लेक्सिबल ईएमआई टेन्योर्स, अपने हिसाब से हम जितने महीने की चाहें उतने महीने की हम ईएमआई बनवा सकते हैं। सिक्योर और ट्रस्टेड है और इससे हमारा जो सिबिल स्कोर है, क्रेडिट स्कोर है, वो भी इंक्रीज होता रहता है। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि हम इससे कोई भी प्रोडक्ट ईएमआई पर कैसे खरीद सकते हैं। तो अब हम बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद होम पर क्लिक कर लेना है। हमें यहाँ पर ऊपर की साइड सर्च बार ऑप्शन पर क्लिक कर लेना और जो भी प्रोडक्ट हम परचेस करना चाहते हैं अपने फ्लिपकार्ट ऐप से ईएमआई पर Flipkart Pay Later के थ्रू, वो प्रोडक्ट का नाम हमें यहाँ पर एंटर कर देना है। वो प्रोडक्ट कोई भी हो सकता है, जैसे कि mobile phone, DSLR camera, fridge, AC, washing machine, laptop, जो भी आप परचेस करना चाहते हैं कर सकते हैं। जैसे इस महीने गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है तो मैं एक एयर कंडीशनर परचेस करने की सोच रहा हूँ। तो चलिए मैं एसी लिखकर सर्च कर लेता हूँ। Then हमें यहाँ पर इस तरीके से सर्च कर लेना और बहुत सारी हमें एयर कंडीशनर्स, बहुत सारी एसी हमें देखने को मिल जाएंगी। तो जो भी हम परचेस करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। जैसे ये एक ब्लू स्टार की एसी है जिसको मैं परचेस करना चाहता हूं, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर लूंगा। आपका जो भी प्रोडक्ट है उसको आप ओपन कर लीजिए, उसकी इमेजेस वगैरह भी हमें देखने को मिल जाएंगी। Then हमें ऊपर की साइड स्क्रॉल कर लेना है और यहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ है नो कॉस्ट ईएमआई प्लान। हमें डिटेल्स ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। डिटेल्स ऑप्शन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमें बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर सबसे पहला हमें ऑप्शन देखने को मिल जाता है flipkart pay later EMI का। Then उसके बाद जितने भी अदर बैंक्स के क्रेडिट कार्ड होते हैं उन सब बैंकों के नाम हमें देखने को मिल जाते हैं। तो अगर हमारे पास क्रेडिट कार्ड है उससे अगर हम ईएमआई बनवाना चाहते हैं तो ईएमआई बनवा सकते हैं, नो कॉस्ट ईएमआई यहाँ पर बन जाती है। तो इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं flipkart pay later EMI की। इस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद फ्लिपकार्ट पे लेटर के थ्रू अगर हम इंस्टॉलमेंट बनवाते हैं तो हमें उसकी डिटेल देखने को मिल जाती है। जैसे वहां पर शो हो रहा था कि हम नो कॉस्ट ईएमआई बनवा सकते हैं, लेकिन वो कुछ ही प्रोडक्ट पर अवेलेबल होता है, जिस पर होता है वो हमें नो कॉस्ट देखने को मिल जाता है, लेकिन इस प्रोडक्ट पर हमें थोड़ा इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पर इंस्टॉलमेंट बनवाते हैं तीन महीने की तो हमें हर महीने ग्यारह हज़ार सात सौ बावन रुपये पे करने पड़ेंगे। तीन महीने तक चौबीस परसेंट का इंटरेस्ट लगेगा और हमारे पास से जाएंगे पैंतीस हज़ार दो सौ पचपन रुपये टोटल। जो हम आइटम परचेस कर रहे हैं इसकी जो एक्चुअल प्राइस है वो तैंतीस हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये है, लेकिन इंस्टॉलमेंट बनवाने के बाद पैंतीस हज़ार दो सौ पचपन रुपये हमें पे करने पड़ेंगे। नेक्स्ट प्लान आता है छः महीने का, जिसमें हमें छः हज़ार इक्यावन रुपये पे करने पड़ेंगे छः महीने तक। चौबीस परसेंट इंटरेस्ट लगाकर छत्तीस हज़ार तीन सौ दो रुपये का अमाउंट हमें टोटली पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट प्लान आता है नौ महीने का, इसमें हमें चार हज़ार एक सौ तिरपन रुपये पे करने पड़ेंगे। चौबीस परसेंट के इंटरेस्ट के साथ सैंतीस हज़ार तीन सौ उनहत्तर रुपये नौ महीने में हमारे पास से चले जाएंगे। तो जो भी प्लान हमें ठीक लगे, तीन महीने, छह महीने, नौ महीने, वो प्लान हम सेलेक्ट करके आसान किश्तें हम हर महीने पे कर सकते हैं। तो चलिए अब हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद नीचे की साइड लिखा हुआ है पे विद ईएमआई और बाय now. अगर हम फुल पेमेंट करके बाय करना चाहते हैं तो बाय now कर सकते हैं। मैं यहाँ पर पे विद ईएमआई ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। अगर आप कोई प्रोटेक्शन प्लान लेना चाहते हैं अपने प्रोडक्ट के साथ आप ले सकते हैं। फिलहाल मैं इसको स्किप कर दूंगा। हमारा नाम, एड्रेस, मोबाइल नंबर शो होने लगता है। अगर आप इसको चेंज या एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कंटिन्यू विद ईएमआई ऑप्शन पर क्लिक कर लूंगा और अब आप यहाँ पर देख सकते हो बत्तीस हजार तीन सौ नब्बे रुपए का ये अमाउंट हमें पे करना पड़ेगा। मेरे पास फ्लिपकार्ट का गिफ्ट कार्ड है, उससे भी पाँच सौ रुपए मैं यूज कर सकता हूँ। और मेरे पास एक आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है, उस पर ये पंद्रह सौ रुपए का इंस्टेंट डिस्काउंट हो रहा है। अगर मैं इससे फुल पेमेंट करके या ईएमआई पर ये प्रोडक्ट परचेज करता हूँ तो फ्लिपकार्ट पे लेटर पर भी हमें डिस्काउंट मिल जाता है ईएमआई बनवाने पर, लेकिन अगर ऑफर होता है तो। पेमेंट करने के बहुत सारे हमें मेथड देखने को मिल जाते हैं, credit, debit card, net banking, UPI, wallet, cash on delivery. और यहाँ पर सबसे ऊपर Flipkart pay later and EMI का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इस पर हम क्लिक कर लेंगे। Then हमें कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। हमारे फ्लिपकार्ट पे लेटर के रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड आएगा। ओटीपी हमारा आ चुका है, इस तरीके से हम एंटर कर लेंगे। Then नीचे की साइड हमें वेरीफाई ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और अब आप यहाँ पर देख सकते हो फ्लिपकार्ट पे लेटर यहाँ पर ओपन हो चुका है। और अब आप देख सकते हो Flipkart pay later and EMI वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पर नीचे की साइड लिखा हुआ है सी प्लान्स, सिंपल से हमें सी प्लान्स ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। और इसमें से जो भी प्लान हम लेना चाहते हैं, तीन महीने, छह महीने या फिर नौ महीने, वो प्लान यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं, चूज प्लान कर सकते हैं और उसके बाद हमारा जो प्रोडक्ट है वो ऑर्डर हो जाएगा और हर महीने हम फ्लिपकार्ट पे लेटर को ईएमआई या फिर किश्त पे कर सकते हैं। ईएमआई या फिर किश्त हम कैसे पे कर सकते हैं, जैसे मैं आपको आज की डेट दिखा देता हूँ। आज 9 जुलाई है, मतलब जुलाई का ये महीना चल रहा है। अगर मैं इस महीने कोई भी प्रोडक्ट ऑर्डर कर लेता हूँ ईएमआई पर तो अगले महीने की 1 तारीख को, मतलब अगस्त की पहली तारीख को हमारा बिल जनरेट हो जाएगा। जो भी हमारी ईएमआई का अमाउंट है वो लिख कर आ जाएगा और 5 अगस्त तक मैं उस ड्यू बैलेंस को पे कर सकता हूँ, ईएमआई को मैं पे कर सकता हूँ। हर महीने की 1 तारीख को हमारा फ्लिपकार्ट पे लेटर का जो बिल है वो जनरेट हो जाता है और 5 तारीख तक हम अपने ड्यू को क्लियर कर सकते हैं। इसी तरीके से जितने महीने की हमने ईएमआई बनवाई है उतने महीने तक हम अपने बिल को पे कर सकते हैं। ध्यान रहे ईएमआई या जो भी किश्त है वो लेट नहीं होनी चाहिए, ड्यू डेट तक पे हो जानी चाहिए, नहीं तो हमारे ईएमआई के अमाउंट पर लेट फीस, बाउंस चार्जेस भी लग सकते हैं और ऊपर से हमारा क्रेडिट स्कोर भी डाउन कर दिया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरीके से आप भी बड़ी आसानी से मेरे बताए हुए उस तरीके से आप अपने फ्लिपकार्ट पे लेटर की लिमिट से कोई भी प्रोडक्ट आप ईएमआई मतलब कि आसान किश्तों पर परचेज कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पर आप जरूर क्लिक कर लेना। Thank you.